देखिए, disability pension का जो निर्नाई है, जो calculation है, वो depend करता है दू चीज़े का उपर, धेन रखिएगा, दू चीज़े का उपर depend करता है, सबसे पहला जो चीज़े हैं, वो है आपका percentage of disability, आपका कितना percentage of disability, आपका जो medical board है, दक्तर ने, medical board ने, आपको कितने percentage of disability दिया हुआ है, नमबर वन, condition नमबर टू, कि आपका disability किस बज़े से हुआ है, यानि कि आपका disability aggravated या attributable, आप सोच रहे हैं, ये attributable और aggravated ये कौन सा बला है, देखिए, aggravated वो है, जैसे कि आपका branchial asthma हो गया, या फिर आपको hypertension का बिमारी हो गया, ये क्या हुआ, पोज का stress and strain के बज़े से हुआ है, ये बिमारी, कि किसी एक दिन बक्सा उठने गए, तो आपको नहीं हुआ, मेस वर्किंग गए, रैशल लाने गए, इस बज़े से आपका नहीं हुआ, ये नहीं कि डिरेक्ट किसी activity के उपर आप इसको relate नहीं कर सकते हैं, ये आपका entire जो service है, जो service condition है, उस बज़े से हुआ है, तो ये हो आप लोड कर रहे है, गरी में लोड करते समय, एक भक्सा आपका पैर में गरिया, भगवान ना करे कभी किसी को ऐसे ना हो, तो आपको इस बज़े से पैर में fracture हो गया, तो क्या होता है, ये directly देखिए, जो disability हुआ है, आपका fracture हो गया, ये disability है, ये directly, एक reason, direct आप relate कर सकते है तो इस case में ये जो disability है, वो attributable to military service, ज़्यादा तर जो accident, किसी incident का बज़े से जिनको disability होआ है, duty का दरण, तो ये जो है, attributable to military service मना जाता है, आप छुटी में है, casual leave में है, आपको कुछ हो गया, वो भी attributable to military service कभी को भी मना जाता है, वो depend करता है, जो quota inquiry है, वो क्या decide करता है, कम से कम aggravated तो होना ही चाहिए, पर EL में अगर होता है, तो ये एक होज का rule है, आप annual leave में है, तो उस condition में जब आप छुटी से बापस आ रहे थे, और जब छुटी जा रहे थे, ये दोनों ही duty में count है, और इस case में आपका अगर कोई accident हो जाता है, तो वो भी aggravated by military service count होगा, याने कि आपका जो disability है, या तो वो attributable या फिर aggravated, ये दोनों में से एक होना चाहिए, अगर ऐसे है, तो आपका condition number two आप fulfill करते हैं, तो ये दोनों condition जो मैंने बता है, फर्स condition है, कि आपका disability का percentage, वो 20% से ज़्यादा होना चाहिए, और second condition है, कि आपका तो ये दोनों condition अगर fulfill करते हैं, तो आपको disability pension मिलेगा, अब कितना मिलेगा, देखिए, इसका जो calculation है, बहुत simple सा है, अभी देखिए, जो 7CPC का बात कर रहा है, अभी का जो system है, अभी grade pay system नहीं है, सीधा-शीधा pay matrix में, pay level में आपका जितना आपका basic pay है, वो ले 500,000, अब आपका MSP है, 5,200, 50,200, और क्या है, और आपका class pay है, माल लीजिए, 800 रुप है, तो कितना हो गया, total तीनों मिला करके 51,000 हो गया, अब आपका जो disability pension होगा, वो कैसा होगा देखिए, अगर आप 100% disabled है, तो आपका disability कितना होगा, 51,000 into 30 by 100, याने कि 30%, जितना आपका emoluments, यह जो total तीनों चीजों का, जो मैंने total बताया है, इसी service में है, जैसे याफोस बेगरेम में है, वहाँ पे good service पे भी बना जाता है, और भी कहीं सरे pay हो सकता है, जो भी pension के लिए जो pay, जो accumulate होता है, जिस pay के उपर आपका pension बन रहा है वो है emoluments, उस emoluments का 30%, याने कि 51,000 का 30%, यह जो amount होगा, लगभग 15,300 का सबसार है, तो यह जो है amount, यह होगा आपका 100% disability, आप भाण लीजिए, बोड आपको 20% disability दिया होगा है, एक term और है, यह आपको धान में रखना होगा, यह है broad bending, broad bending यह है, आपका disability, 20 से लेकर के अगर 49% तक बीच में है, 21 हो, 30 हो, 40 हो, 49 हो, तो आपका यह माना जाएगा 50%, 20 से लेकर के 49% का अगर disability है, वो माना जाता है 50%, तो मल लीजिए, आपको 20% देया होगा है, तो आपका सीधर सीधा, आपका broad bending कितना होगा, आपका disability, 50%, तो आपने क्या बताया था, कि 100% disability अगर आपका है, तो आपको कितना मिलेगा, 15,300 का, तो अगर आपका 50% disability है, तो कितना मिलेगा, इसका हाप दिलेगा, बहुत सेंपल सा, तो इस आपका disability pension है, बहुत लोगों का यह doubt था, कि 7 CPC में जो disability pension revise होगा था, और slap based होगा था, हाँ, आपने बि recommendation था, 7 CPC का, बट, September, 5 September 2017 का लेटर है, अब देख लीजेगा, उसमें फिर Government of India ने इसपस्ट कर दिया, कि ओ जो slap based जो था system, ऐसे कुछ भी नहीं होगा, simply आपका जो पहले का, जो system था, यानि कि 30% का जो हिसाब है, जो calculation था, उसी को 2.57 multiplication factor से गुना करके, आपका भरसमान, ज disability pension counting किया जाएगा, यानि कि slap based जो disability pension है, वो लागू नहीं हुआ, very simply, आपका 30% of basic pay यह है, 100% disability, तो उभीद है कि अब यह clear हो गया, लेकिए इस बारे में मेरा 2-3 वीडियो है, जब पका, ज सक्मान का जाएगा, यानि का बारे मेरा 2-3 वीडियो है, जाएगा जो डाएगा, कि एने क्पार इस बारे में आएगा, आसि जाएगा भरसमान, लाज़ागा तो प्तारा से जा सिजागा, खेस्तावाल 3-2 बारा definite जार्न, जाएगा, जाएगा से बारे में में